हलो फ्रेंज कैसे आप सब लोग वेल्कम पैक एं थैंक यू सो मच पर एलवेंट सपोर्ट चलिए दोस्तों आज आप लोगों के लिए मैं फिर से एक हेल्दी रेसीपी लेका है हूं पालक की रेसीपी है बहुत ही यमी डिशिस रेसीपी है मतलब बच्चों के लिए तो इतन की लेका द Rap पालक का चीला बनाने के लिए मैंने पालग लिए है तमाटर लिए है अदरक, लसं, हरी मिर्च, दही लिए है बशन, नमक लिया है और और लिव लिए है कि आप किसी में बना सकते हैं जिसमें आपको बनाना है बटर या ओए जो भी आप यूज़ करते हैं को चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं चलिए एक बोल ले लिजिए उसके अंदर पालक डाल लेंगे अफना भला अधिक शुटा छोड़ा चॉटा चॉप कर लेना हारी मिरिज डाल लेंगे है लस्जनद्रक डाल लेंगे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा है और बहुत ही रेटी रेसिप्ई है यही ब्रेकफास्ट और बहुत जल्दी बनने वाली को फोड़ी समय टमाटर डाल लेंगे अगर आपको कुछ और डालना है कोई भी वेजीटेबल आप डाल चकते हैं हम इसमें ज्यादा मसाले यूज नहीं करेंगे इसमें हम एक चमस डाल देंगे नमक और एक चमस डाल देंगे हम इसमें अजवाइन बहुत बढ़िया रहती है जवाइन और इसमें हम दो बड़े चमस डाल देंगे बेशन बेशन हमने बहुत कम यूज करना है और इसमें डालेंगे दो चमस दही और इसको करेंगे मिक्स अब अच्छे जे मिक्स कर लेना इसको पानी हम बाद में डालेंगे क्योंकि पालक में थोड़ा पानी है तो हम इसको अच्छे तरह बाइंड कर लेंगे कर गेचिए हूं है ज्याधा बेसं नहीं डालना है हमें सिर्फ इतना ही डालना है कि बैंड होजय हमें पालक ज्यादा रखना है और इसमें हम पाइज डालेंगे धोड़ा सा कि धोड़ा हमारा रेडी हो गया है इसका बढ़िया बैटर बनाना ऩी में कि बैटर हमारा रेडि हो गया है चलिए आपना तवा ले लेते हैं और इसको बनाना स्टाट करते हैं है चलिए तवाले लीजिये और इस पर डाल दीजिये और जो हमारा बेटर है पालक वाला उसको ऐसे डाल लीजिए इसको धीरे-धीरे फिला लीजिए आपको जैसे साइट चाहिए चोटा चाहिए बड़ा चाहिए आप उसी साब से बना लेना इसको थोड़ा जाल दीजिए और फ्लेम को कर लेना लो नहीं तो यह ज़ल जाएगा यह देख्जिए बेसं कम है पालक जादा है बहुत ही healthy breakfast है और बहुत ही जलदी बन जाता और बच्चों को तो बहुत ही अच्छा लगता है उनको आप उनके breakfast में दे सकते हैं उनके tFF में दे सकते हैं चलिए इसको पलटते हैं अब यह देखिए कितना बड़िया कलर है दूसरी साइट से भी इसको पकाएंगे चलिए इसको देख लेते हैं इदर से भी पक गया है और यह आपका पालक का चिला रेडी है आप इसको ऐसे बनाईए और इसको आप ऐसे जरू ट्राइ करके देखना खाके और मुझे कमेंट करके जरू बताना कि आपको यह रेसीपी कैसी लगी तैंक यू वेरी मच्च